दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Rocket Scientist kaise बनते हैं। दोस्तों chandrayaan 3 ने जब से चांद के दक्षिणी ध्रुव पे लैंड किया है सफलतापूर्वक, तब से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो जानना चाहते हैं कि Rocket Scientist kaise बनते हैं, स्पेस साइंटिस्ट कैसे बनते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Rocket Scientist kaise बनते हैं, इसके लिए कौन सा कोर्स करना होता है, क्या होता है पूरा प्रोसेस एक Rocket Scientist बनने का। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आइए सबसे पहले आपको बताते हैं कि Rocketscience kya hota hai। दोस्तों Rocketscience में बेसिकली जो व्यक्ति काम करते हैं, जो Rocket Scientist होते हैं, वे ग्रह या फिर उपग्रह पे जाने के लिए वे तैयार करते हैं रॉकेट्स, उसको तैयार करते हैं पूरी तरह से, उसे प्रिपेयर करते हैं, स्पेस क्राफ्ट बनाते हैं। तो ये सारी चीज़ें वो बिल्ड करते हैं और इनका बेसिकली जो काम होता है वो यही होता है कि रॉकेट को तैयार करके ग्रह या फिर उपग्रह पे भेज कर उन पर रिसर्च करना कि वहाँ पे जीवन संभव है या फिर नहीं संभव है, वहाँ पे पानी वगैरह है, कोई मिनरल्स वगैरह है जो हमारे लिए बेनिफिट्स दे सकता है। ये सारी चीज़ें को जांच करने के लिए वे रॉकेट्स को तैयार करते हैं और इसे कहा जाता है Rocketscience. अब आपको बताते हैं कि अगर आप एक Rocket Scientist बनना चाहते हैं तो आपके पास क्वालिफिकेशंस क्या होनी चाहिए। तो एक Rocket Scientist बनने के लिए बेसिकली आपके पास 12th की मार्कशीट होनी चाहिए। 12th में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सब्जेक्ट होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको बैचलर डिग्री भी आपके पास होनी चाहिए। बैचलर आप बीई कर सकते हैं या बीटेक कर सकते हैं एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के फील्ड में। दोस्तों एरोनॉटिकल के फील्ड में ही आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, या फिर आप चाहें तो आप कोई भी ग्रेजुएशन कर सकते हैं, वो भी एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के फील्ड में। इसके बाद आपको मास्टर डिग्री या फिर पीएचडी लेना पड़ता है, वो भी सेम सब्जेक्ट में जो आपका ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट रहता है, यानी एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में ही आपको अपना ग्रेजुएशन भी पूरा करना होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी होती है और कुछ स्किल्स डिमांडिंग होती है जो आपको पास होनी चाहिए अगर आप बनना चाहते हैं एक Rocket Scientist. उसमें आता है आपका सिस्टम एनालिसिस एंड इन्वेंशन आपके पास जानकारी होनी चाहिए, नेगोशिएशन एंड कोऑर्डिनेशन की, गुड जजमेंट्स की, इसके बाद डिसीजन मेकिंग की, इसके बाद आपको cricket, critical thinking and logical reasoning, इसके बाद क्रिएटिव लिसनिंग एंड कंप्रहेंडिंग, इसके बाद अंडरस्टैंडिंग द डिटेल्स, इसके बाद stress tolerance, leadership, self confidence, ये सारी स्किल्स आपके अंदर होनी चाहिए अगर आप एक बनना चाहते हैं Rocket Scientist. अब आइए आपको बताते हैं कि एक Rocket Scientist बनते कैसे हैं एक्चुअल में। दोस्तों एक Rocket Scientist बनने के लिए सबसे पहले अपना 12th पास कर लिए, जैसे कि हमने पहले बताया। इसके बाद जैसे आप अपना 12th पास कर लेते हैं, 12th में आपका पीसीएम होना कंपलसरी होता है। Then जैसे ही आप अपना 12th पास कर लेते हैं, इसके बाद डायरेक्टली आपको जेईई मेंस के या फिर एडवांस के एग्जाम को आपको क्लियर करना होता है और आपको एडमिशन लेना होता है बीई या फिर बीटेक कोर्स में। यह कोर्स आपका 4 साल का होता है और 4 साल इसके आपको पढ़ाई करने के बाद एरोनॉटिकल्स इंजीनियरिंग के फील्ड में, इसके बाद आपको अपना मास्टर डिग्री भी लेना होता है सेम फील्ड में। आप चाहे तो एमटेक कर सकते हैं या फिर आप पीएचडी ले सकते हैं, जो ज़्यादा बेनिफिट्स होता है। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो आगे चल के Rocket Scientist बनना चाहते हैं, वो आगे चल के पीएचडी ही करते हैं। और पीएचडी करने के बाद आपको एक्सपीरियंस लेना होता है किसी भी रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में, जहाँ पे Rocket scientist के बारे में आपको सिखाया जाता है सारी चीज़ें। देन आप जिस भी isro में जाना चाहते हैं या फिर जो भी Rocket Scientist से रिलेटेड जो भी फील्ड होती है, कंपनियां होती हैं, उसमें आप ज्वाइन होके एक Rocket Scientist के तौर पे काम कर सकती हैं। बात करते हैं कि Rocket Scientist की सैलरी की, तो आपकी जो सैलरी रहती है एक एवरेज सैलरी आपकी रहती है लगभग 5 लाख से 20 लाख रुपए आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहती है। बात करते हैं Rocket Scientist की स्टार्टिंग सैलरी, और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता रहता है आपकी सैलरी भी यहाँ पे बढ़ती रहती है। तो इस प्रकार से बनते हैं आपके Rocket Scientist। I hope आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आप समझ गए होंगे कि Rocket Scientist kaise bante हैं। दोस्तों ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।